हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल Magnet Brains Competition पर। आज हम बात करने वाले हैं making of constitution के बारे में कि संविधान का निर्माण कैसे हुआ है। हमने बहुत सारी बातें कर ली हैं, बहुत सारे टॉपिक पढ़ लिए हैं। आज हम एक्चुअल टॉपिक मतलब जिस संविधान की हम बातें करने वाले हैं उसके निर्माण पर हम बात करेंगे। हमने लास्ट वीडियो में संविधान की विशेषताएं भी देख ली थी। विशेषताएं देखने के पीछे कारण यह था कि जब हम संविधान बना रहे हैं वो विशेषताएं जब आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि संविधान कितने लंबे समय में बन पाया है, उसके पीछे कारण क्या है। जो विशेषताएं हमने देखी हैं इस कारण से वो सभी को शामिल करते हुए संविधान बनाया गया तो संविधान काफी बड़ा बना। बड़ा बनाने के पीछे हमने बात भी की थी कि कारण यह था कि हमें हर एक वर्ग, हर एक कम्युनिटी, हर एक जाति, धर्म सबको लेकर चलना था, तो सबके कुछ खास प्रोविजन को ध्यान में रखना था। तो एक ऐसा संविधान बनाना था जो सर्वसमावेशी हो, सबको साथ में लेकर चल सके। तो वैसा ही संविधान हम कुछ बनाते हैं। अब बात आती है कि संविधान का जो कॉन्सेप्ट है वो कैसे आया था। तो अगर आप देखेंगे कि संविधान के बारे में तो स्टार्टिंग वाले लेक्चर में बात करी थी कि फादर ऑफ नेशन जो है वो किसको माना था, इंग्लैंड को हमने माना हुआ था। दुनिया का पहला रिटन Constitution किसने लिखा था, तो ये हमने माना था कि यूएसए के द्वारा ये दुनिया का पहला रिटन Constitution तैयार किया गया था। भारत के बारे में खासियत यह थी कि हमने दुनिया का सबसे बड़ा रिटन Constitution और दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी तैयार की है। दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र में भी हम हैं और आज हम कह सकते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा आबादी वाला देश, दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र और दुनिया का सबसे बड़ा संविधान एक ही देश में है और उस देश का नाम है भारत। तो अब इस इतने विशाल देश के लिए संविधान की व्यवस्था कैसे हुई है, संविधान लिखने का तरीका कैसे आया, तो हमने ये माना कि लिखित कानून बनाने का कॉन्सेप्ट तो हमने अंग्रेजों से ही सीख लिया और वो हमने जाना था कि रेगुलेटिंग एक्ट 1773 वो इसलिए कह रहे थे क्योंकि हमारे यहां भी कानून बनते थे, आप कुछ लिखते थे कुछ नहीं लिखते थे, लेकिन एक प्रॉपर डॉक्यूमेंट आया जो लिख कर दिया गया, तो हम वहां से भी कई बार मान लेते हैं कि यार ये एक अच्छी चीज हुई। वहां से हमने कॉपी कुछ नहीं किया, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि भारत में पहली बार ऐसा हुआ कि एक लिखित दस्तावेज के रूप में कानून लगाया गया। अब कई सारे एक्ट आए, हमने डेवलपमेंट ऑफ Constitution के अंदर या प्री प्री Constitution के अंदर हमने सारे एक्ट को दो पार्ट में तोड़कर पढ़ा हुआ था, एक तो कंपनी का शासन और एक ताज का शासन। तो कंपनी के शासन में भी हमने पांच छह एक्ट पर बात करी थी और ताज के शासन पर भी हमने पांच छह एक्ट पढ़े हुए थे। ये एक्ट क्या थे, आप देख रहे हैं कि पिछले वाले एक्ट की तुलना में अगला वाला एक्ट अच्छा आ रहा था, उसकी तुलना में अगला वाला एक्ट अच्छा आ रहा था। इसी बीच में जब एक्ट आते चले गए तो दो बातें आपको यहां पर देखने को मिलेंगी। सबसे पहली चीज आप देखेंगे कि एक साइमन कमीशन 1927 में बना और 28 में भारत आया। तो जो भी कमीशन, जो भी एक्ट बन रहे थे, अब ये क्या था कि एक जो एक्ट बना था जिसको कहते हैं भारत शासन, है ना, क्या कहा जाता है, भारत शासन अधिनियम 1919, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919। तो इस वाले एक्ट में ये प्रोविजन कर दिया गया कि जो भी एक्ट काम कर रहे हैं उन एक्ट को रिव्यू करने के लिए, ना, ये 10 साल में एक कमीशन बनाया जाएगा। और ये कमीशन क्यों बनाया गया है? रिव्यू करने के लिए। रिव्यू क्यों करेंगे? रिव्यू करना है कि ये कैसे सही कर रहा है और हम जिम्मेदार शासन कैसे दे सकते हैं, जिम्मेदार शासन कैसे दे सकते हैं, उसके लिए ये बात करेगा। तो इन्हें हर 10 साल में एक कमीशन की बात करी थी। तो ये कमीशन बनने से क्या होगा कि कमीशन आएगा तो जब अगला एक्ट आना होगा तो ये उसके पहले कुछ तैयारी कर लेगा, 10 साल बाद आएगा, कुछ कमियां ये बता देगा और अगला एक्ट जब आएगा तो उसमें कुछ रिफॉर्म करके चीजें आ जाएंगी। अगर आप देखें कि ये जो 1919 के एक्ट में बातें की गई तो उस हिसाब से साइमन कमीशन तो आना चाहिए था उन्नीस सौ उनतीस में, लेकिन उनने कुछ जल्दी ही दो साल पहले ही ये साइमन कमीशन को बना दिया, 1927-28 में इसको बना दिया गया। यह एक सात लोगों का कमीशन था, टोटल सेवन मेंबर थे और सर जॉन साइमन जो थे वो चेयरमैन थे। ये क्या थे? इसके चेयरमैन थे, अध्यक्ष हुआ करते थे, ये इसके अध्यक्ष हुआ करते सर जॉन साइमन। अब ये चेयरमैन थे और टोटल सेवन मेंबर थे और सेवन के सेवन कैसे थे? व्हाइट थे, मतलब कि हम कहें श्वेत थे। तो इसको क्या कहा गया? व्हाइट मैन कमीशन भी कहा गया, श्वेत कमीशन भी कहलाया। जब ये भारत आया, अगर आप देखें तो ये 1927-28 में, 27 में बन गया और 28 में ये भारत आ जाएगा। आएगा तो अब ये किसके लिए बात करने आ रहा है? भारतीयों के लिए बात करने आ रहा है और उसमें एक भी भारतीय शामिल नहीं है। सेवन के सेवन जो मेंबर हैं वो व्हाइट हैं। इस कारण से इसको व्हाइट मैन कमीशन भी कई सारे लोगों ने कहा है। इस कमीशन को क्या कहा गया है? व्हाइट मैन कमीशन भी कहा गया है, व्हाइट मैन कमीशन भी ये कहलाया है। ठीक, अब व्हाइट मैन कमीशन के पीछे का कारण क्या था? क्योंकि इसमें सातों के सातों जो मेंबर हैं वो क्या है? व्हाइट है, इस कारण से व्हाइट मैन कमीशन कहलाया। लोग नाराज हुए, इस कारण से इसके विरोध में गो साइमन के नारे भी लगे। कैसे नारे लगे? गो साइमन के नारे भी यहां पर लगाए गए। ये गो साइमन के नारे लगे कि साइमन वापस जाओ, ऐसे नारे यहां पर लगाए गए क्योंकि उनको लग रहा था कि ये रिव्यू करेगा तो हमारे लिए कुछ काम का नहीं होगा, वापस चला जाता है ये साइमन कमीशन। तो यहां पर कुछ बात की गई कि भाई कुछ अच्छी चीजें आपको यहां पर देखने को मिलेंगी। इसके बाद एक और कमीशन आया जिसको आप क्रिप्स मिशन के नाम से जानते हैं। ये और थोड़ा सा एक्सटेंडेड वर्जन आप मान सकते हैं। ये क्रिप्स मिशन जो है वो 1942 में आता है और इसके जो चेयरमैन थे वो स्टेफोर्ड क्रिप्स हुआ करते थे, है ना। कौन थे? स्टेफोर्ड क्रिप्स जो है वो चेयरमैन हुआ करते थे। और इस क्रिप्स मिशन की घोषणा जो है वो किसने की थी? ब्रिस्टन विंस्टन चर्चिल के द्वारा इसकी घोषणा की गई। कब की गई? तो आप याद रखेंगे कि इलेवेंथ ऑफ मार्च को इसकी घोषणा की जाती है और ट्वेंटीथ ऑफ मार्च को ये इंडिया आ जाता है।
22 मार्च को यह भारत आता है, 11 मार्च को इसको डिक्लेयर किया कि ये क्रिप्स मिशन बनेगा इंडिया के लिए। और ये क्रिप्स मिशन क्यों बनाया गया था उससे, क्योंकि अगर आप ये टाइम देखते हैं 1942, तो ये 1939 से 1945 के बीच का समय आता है। ये डेट मैं क्यों दे रहा हूं, ये डेट है वर्ल्ड वॉर सेकेंड की। किसकी? वर्ल्ड वॉर सेकेंड की। और वर्ल्ड वॉर सेकेंड में ब्रिटेन भी अहम किरदार निभा रहा था और एक बड़ा हिस्सेदार था, आप ये बात जानते थे। तो क्रिप्स मिशन में यह कहा गया कि चूंकि भारतीयों का सपोर्ट चाहिए था, बहुत सारा, बहुत सारे इंडियंस जो है वो इनकी सेना में थे, तो क्रिप्स मिशन वहां पर बनाया गया। और ये बोला गया कि आफ्टर वॉर, वॉर के सेटल होने के बाद हम इंडियन को एक डोमिनेंट स्टेटस दे देंगे, एक उपनिवेश बना देंगे, और इनको ये राइट भी होगा, वो चाहें तो कॉमनवेल्थ में रहें चाहें तो ना रहें, ऐसे कुछ अन्य अधिकार देने की बात कर दी। इनने यह भी कहा कि a constitution of a constituent assembly would be formed after the settlement of war. War के खत्म होने के बाद या उसके सेटलमेंट के बाद एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बना लेंगे, आप अपना संविधान तैयार कर लेना, ऐसा यहां पर इनके द्वारा कहा भी गया था, बोला भी गया था। इनने ये बोला था कि ये सारी चीजें क्रिप्स मिशन में करी गई, लेकिन अब क्रिप्स मिशन में वहां पर कुछ हुआ नहीं, क्रिप्स मिशन में वहां पर कोई चीज हो नहीं पाती है। ना हो पाने के कारण आप देखें यहां पर, अगर हम देखें कि भारत में संविधान निर्माण की जो हम बातें करते हैं कि संविधान निर्माण कैसे हो पाया है, तो भारत में संविधान निर्माण हो पाया है कैबिनेट मिशन के द्वारा। किसके द्वारा? कैबिनेट मिशन के द्वारा संविधान निर्माण हो पाया है। ये कैबिनेट मिशन आया है 1942 में। अब ये कैबिनेट मिशन के द्वारा ही क्यों हो पाया है, तो एग्जाम्पल के तौर पर मैं ले लेता हूं ब्रिटेन को, है ना, एग्जाम्पल के तौर पर मैं ले लेता हूं ब्रिटेन को। और हमने देखा कि ब्रिटेन में वहां पर जो इलेक्शन हुए थे, किसके लिए? इलेक्शन फॉर द इलेक्शन किसके लिए? प्राइम मिनिस्टर की पोस्ट के लिए हुए थे। वहां पर दो प्रकार की पार्टी, ब्रिटेन में मैनी पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम है, लेकिन दो पार्टियां, अगर आप ब्रिटेन का पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम देखेंगे तो वहां पर दो पार्टी है ना, पॉलिटिकल पार्टी अगर आप देखते हैं तो दो पार्टियां थोड़ी सी आपको तगड़ी देखने को मिलती हैं। कौन से कौन सी? एक तो होती है लेबर पार्टी और एक होती है कंजर्वेटिव पार्टी। ये दो पार्टियां, एक लेबर पार्टी और एक कंजर्वेटिव पार्टी, मतलब कि एक श्रमिक दल और एक रूढ़िवादी दल, इस तरीके से। कंजर्वेटिव पार्टी की तरफ से पीएम, ये गवर्नमेंट में बैठी हुई थी पार्टी, अगर इसकी बात करें तो ये सरकार में बैठी थी, और यहाँ के पीएम वो चर्चिल साहब थे जिनकी हमने अभी चर्चा करी हुई है, ये चल रहे थे। और यहां से जो पीएम कैंडिडेट उतारा गया था, अगर यहां के पीएम कैंडिडेट की बात करते हैं, यहां से पीएम कैंडिडेट किसको उतारा गया था? एटली साहब एक हैं, क्लीमेंट एटली, इनको पीएम कैंडिडेट उतारा गया। अगर आप ब्रिटेन के पॉलिटिकल कैंपेन और इंडिया के पॉलिटिकल कैंपेन या प्राइम मिनिस्टर इलेक्शन की बात करते हैं तो सिस्टम लगभग एक सा है। यहां पर भी अलग अलग पार्टियां अपने मैनिफेस्टोज बनाती हैं और उनमें घोषणाएं करती हैं। ये जो घटनाएं घट रही हैं ये 1945 की आसपास की आप देख रहे हैं, जब वर्ल्ड वॉर सेकेंड सेटल हो चुका था।
चर्चिल साहब ने क्या घोषणा करी कि देखा मैंने कैसे वर्ल्ड वॉर सेकेंड जिता दिया है ब्रिटेन को, और मैं ऐसे ही युद्धों के द्वारा ब्रिटेन को जो है वो नंबर वन बना दूंगा। हकीकत व्यक्ति को जान लेना चाहिए सबसे पहले। दुनिया में हर एक आदमी को अपनी हकीकत जानना चाहिए। जो तैयारी कर रहे हैं, जो कोई काम कर रहे हैं, ऐसा नहीं है मतलब ये किसी को डीमोटिवेट करने वाली बातें नहीं है, लेकिन सबको अपनी स्ट्रेंथ के बारे में पता होना चाहिए कि हमारी स्ट्रेंथ क्या है और हमारी वीकनेस क्या है। दुनिया में इंपॉसिबल कुछ नहीं है, लेकिन आपको कुछ चीजें जो यथार्थ सत्य है वो आपको जान लेना चाहिए कि अकॉर्डिंग टू टाइम क्या आपका सत्य हो सकता है। आप पावर में रह सकते हैं, आप जब तक यूनिवर्स है तब तक पावर में रह सकते हैं, लेकिन आपको अपने आप को चेंज करना पड़ेगा अकॉर्डिंग टू टाइम। अगर आप चेंज करते रहेंगे तो फिर आप पावर में रह पाएंगे, लेकिन चेंज नहीं करेंगे, अकॉर्डिंग टू टाइम आप नहीं चलेंगे तो फिर आप समझ लो कि हवा जब तेज आती है और पेड़ उसके हिसाब से नहीं चलता है तो उखड़ जाता है, और जो घास होती है वो झुक जाती है तो उसके साथ बनी रहती है लंबे समय तक। तो चर्चिल साहब क्या कह रहे हैं कि हम युद्धों के द्वारा आपको दोबारा से नंबर वन बना देंगे। जनता ये जान चुकी थी कि युद्ध से अब ब्रिटेन नंबर वन नहीं बन सकता है। ना बनने के कारण, कारण क्या है कि एक तो ज्योग्राफिकल एरिया छोटा है, चारों तरफ से हम कवर हैं, पॉपुलेशन भी हमारी कम है। मान लीजिए कि हमें किसी बड़े देश से लड़ना हो तो हमें आर्मी बड़ी चाहिए, तो हमारे पास तो लोग ही उतने नहीं है, लोग जान चुके थे। ब्रिटेन के लोगों को जेंटलमैन कहा जाता है, ये लोग ज्यादा खून खराबे वाली बातें नहीं करते और इनकी इमेज दुनिया में खराब हो रही थी, तो ये इमेज पर भी ध्यान दे रहे थे। लेबर पार्टी के जो कैंडिडेट थे क्लीमेंट एटली साहब, वो बात को समझ चुके थे कि जनता का रुख कैसा है, नब्ज पकड़ ली थी इनने और इनने बोला कि हम ब्रिटेन की इमेज रिफॉर्म करने का काम करेंगे। जिन जिन जगहों पर ज्यादा विरोध हो रहा है या जिन इलाकों पर हमने डोमिनियन या कॉलोनी बना के रखी है उनको आजाद करेंगे, इंक्लूडिंग इंडिया। क्योंकि इंडिया के लिए काफी जगह बात होना स्टार्ट हो गई थी। वर्ल्ड वॉर सेकेंड में हम शामिल ना भी हुए थे, लेकिन ब्रिटेन ने जबरदस्ती शामिल करवा दिया तो हमारे बहुत सारे लोगों की जान चली गई थी। तो एटली साहब ने बोला कि क्या है कि हम क्या बोल देंगे, एटली साहब कह रहे हैं कि हम कह रहे हैं कि हम भारत को आजाद कर देंगे। जनता ने बोला यार ये बड़ा अच्छा प्राइम मिनिस्टर आया है, हम तो आजाद करने की बात कर रहे हैं। तो जनता ने दबा के मोहर लगाई, वोट डाले और वोट डाले तो एटली साहब प्राइम मिनिस्टर बन गए। क्या हो जाता है, एटली साहब क्या बन जाते हैं, प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं। जेटली मत लिख लेना कोई, है ना, एटली है, ये याद रखना, जेटली भारत के, एटली इंग्लैंड के हैं। ये क्या होते हैं, प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं, प्राइम मिनिस्टर ऑफ ब्रिटेन हो जाते हैं। जब ये प्राइम मिनिस्टर ऑफ ब्रिटेन हो जाते हैं तो फिर इन्होंने देखा कि इंडिया के बारे में जो बातें करी थी क्या किया जाए, तो इंडिया तो एक ऐसी कंट्री है कि जी इनका सोर्स ऑफ इनकम जो है वो बहुत ज्यादा कहां से है, भारत से है। क्योंकि जब आप देखते हैं, आप बजट देखते होंगे तो आपने देखा कि यार बहुत सारा पैसा इंडिया से आ रहा, खर्च करना नहीं पड़ रहा वहां पर। एक कहावत है हमारे यहां, ऐसा कहते हैं कि लगती गाय की लातें सब कोई सहता है।
मतलब अगर आपकी गाय चार लीटर दूध दे रही हो और दो लात मार दे तो फट से आप सह लेते हो, पैर में रस्सी बांध देते हो, लेकिन दूध निकालना बंद नहीं करते हो। भारत में डिमांड तो चल रही थी आजादी को लेकर, लेकिन अगर आप देखेंगे तो इंडिया से इनको पैसा बहुत आ रहा है, तो क्या करेंगे उसको बस कैसे भी दो चार लातें सह लेंगे। मतलब जो भी यहां पर घटनाएं घट रही हैं उनको सह लेंगे, लेकिन छोड़ने के मूड में नहीं है, क्योंकि ब्रिटेन उतना सोर्स जनरेट नहीं कर पाएगा जितना भारत से आ रहा है। वो एक्स्ट्रा इनकम कहां से लाएगा, ये सारी चिंता की बात थी उनके लिए, और वो आजाद करना नहीं चाह रहे थे। एक साल बीत गया, आजाद नहीं करना चाह रहे थे, तो उनके अपने देश में दबाव बढ़ा और भारत के लोग तो इनके ऊपर चढ़े ही जा रहे थे। वो तो एक अलग बात ही थी कि भारत के लोग तो चढ़े ही जा रहे थे कि आजाद करो। तो फिर इनने इनने क्लीमेंट एटली ने क्या किया कि एक मिशन को लॉन्च किया और एक मिशन लॉन्च किया और इनने क्या किया, उसको कहा गया कैबिनेट मिशन। क्या कहा गया? कैबिनेट मिशन, जिसको आप 1946 के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? 1946 के नाम से। 46 सही है ना, 46 करना है इसको, है ना, 1946 के नाम से आप इसको जानते हैं। ठीक, अब आप 1946 का जो कैबिनेट मिशन यहां पर बन गया, तो यहां पर अगर आप देखेंगे कि कैबिनेट इसको क्यों नाम दिया गया, क्योंकि इसमें जितने भी मेंबर आए वो ब्रिटेन कैबिनेट के मेंबर थे, कैबिनेट रैंक के मिनिस्टर थे, इस कारण से इसको कैबिनेट मिशन कहा गया। ये पिछली वाली स्लाइड की डेट जरूर करेक्ट कर लेना, वो बाई मिस्टेक क्रिप्स मिशन की 42 लिख गई थी, आप 46 करेंगे, है ना। ठीक, तो ये बातें यहां पर हमने देख ली। अब आप क्या देख रहे हैं यहां पर, तो अब ये जो कैबिनेट मिशन 1946 बना है ना, अब जो कैबिनेट मिशन 1946 बना तो इसमें ये तीन मेंबर आए। सबसे पहले आपको देखने को मिलेंगे स्टेफोर्ड क्रिप्स। कौन, किसको देख पाएंगे? सबसे पहला नंबर देख पाएंगे आप, सॉरी आप सबसे पहला नंबर आप देख पाएंगे लॉर्ड पैथिक लॉरेंस, है ना। कौन? पैथिक लॉरेंस। तो आपको ये बात समझ में आई, ब्रिटेन में अगर सरकार का बदलाव नहीं होता तो आपके लिए कैबिनेट मिशन इतनी आसानी से जल्दी आ भी नहीं रहा होता। पैथिक लॉरेंस साहब जो थे वो इस मिशन के क्या हुआ करते थे, जो ये कैबिनेट मिशन आया था इसके चेयरमैन भी हुआ करते थे। क्या थे? चेयरमैन भी हुआ करते थे। इसके, इसको बनाया गया। इसमें एक मेंबर डाले गए सर स्टेफोर्ड क्रिप्स। तो आपने देखा हुआ है कि ये स्टेफोर्ड क्रिप्स कौन है, जो क्रिप्स मिशन के चेयरमैन बनकर आए थे। और थर्ड डाले गए इसमें एवी अलेक्जेंडर। अगर इन तीनों मिनिस्टर्स की हम बात करते हैं, इन तीनों मिनिस्टर्स को आप देखते हैं तो तीनों क्या है, cabinet minister in Britain parliament. British parliament के अंदर ये कैबिनेट मिनिस्टर है, इस कारण से इस मिशन को हमने क्या दे दिया, कैबिनेट मिशन नाम दे दिया। अब जब ये कैबिनेट मिशन भारत आया तो भारत जैसे ही कैबिनेट मिशन का आगमन होता है, कोई भी चीज आती है और ये पूरा सेटल कर कर आए थे कि हमको भैया भारत को आजाद करना है, ऐसी कुछ बातें ये सोचकर आ रहे थे। जब आजादी वाली बा, बातें सोचकर जब ये कैबिनेट मिशन भारत पहुंचा है ना, जब ये कैबिनेट मिशन भारत पहुंचा तो जैसे ही ये भारत आ रहे थे, इंडिया आए तो इंडिया में दो पॉलिटी पॉलिटिकल पार्टी हैं, एक को कहेंगे कांग्रेस और एक कहलाएगी मुस्लिम लीग।
इन दोनों पॉलिटिकल पार्टी से इनने बातचीत करी, है ना, इन दोनों पार्टी से इनने बातचीत करी कि भैया हम आए हैं और हम कुछ फाइनल सेटलमेंट करने के मतलब से आए हैं, हम चाहते हैं कि एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बना दी जाए, आप अपनी असेंबली बना लो, संविधान बना लो और काम कर लो। मजे की बात यह है कि कैबिनेट मिशन के पास ये राइट नहीं था, ये सिर्फ इंडिया की बात करने आए थे। किसके लिए? ये सिर्फ इंडिया के लिए आए थे, not for Pakistan. Pakistan क्या था? तो आप पाकिस्तान को मानेंगे, it is also part of India, ये भारत का एक हिस्सा हुआ करता था। तो ये पाकिस्तान के लिए नहीं आए थे, ये इंडिया के लिए आए थे और इन्हें पाकिस्तान की बात करी भी नहीं। मुस्लिम लीग ने क्या बोला कि बांटो और जाओ, ये इनका नारा चल रहा था, डिवाइड एंड गो। इनने बोला कि आप तो दो बना दो और जाओ, हम कर लेंगे अपना। कांग्रेस रेडी थी कि आप बना दो, हम संभाल लेंगे, अगर ये तैयार हो जाएंगे तो इनको भी शामिल कर लेंगे। बहुत दिन तक बातचीत चलती रही। फिर बाद में आप देखें कि कांग्रेस के साथ इनने जो इनने जो रिकमेंडेशन थी वो कांग्रेस ने मान ली थी, मुस्लिम लीग ने इसको रिजेक्ट कर दिया था। तो दोनों पॉलिटिकल पार्टी से बात करी थी। तो ये मुस्लिम लीग जो है वो क्या मांग कर रही थी? मुस्लिम लीग की मांग थी पाकिस्तान की। ये कह रहे थे कि आप पाकिस्तान बना दो और चले जाओ, ये इनने बात करी थी। और हमने देखा कि ये पाकिस्तान के लिए आए नहीं थे। कांग्रेस से इनने बात करी क्या तुम भी ऐसा ही चाहते हो? कांग्रेस बोली कि नहीं तो आप तो इंडिया के लिए बात करो, बाद में देखेंगे क्या होना है। तो इनकी जो रिकमेंडेशंस थी कैबिनेट मिशन की, तो कैबिनेट मिशन की रिकमेंडेशंस आप देखेंगे, दो रिकमेंडेशंस आएंगी। कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, संविधान सभा का गठन। क्या? संविधान सभा का गठन। और दूसरा क्या था? Constitution constitution of interim government, अंतरिम सरकार का गठन। अब ये दो चीजें क्या थी? क्योंकि हम लोग कई बार ये कह चुके थे कि अंग्रेजों की मदद से हमें कुछ नहीं करना, तो जो संविधान सभा बन जाएगी वो तो संविधान बनाने का काम करेगी, लेकिन उस दौरान देश कौन चलाएगा, संविधान सभा को कौन संभालेंगे? तो एक ऐसी अंतरिम सरकार आप बना दो जिससे हम अपना देश संभाल लें, आप चले जाओ, फिर हम अपना संविधान बना लेंगे, फिर हम लागू कर देंगे और सारा मामला हमारा सेट हो जाएगा। तो ये दो सिफारिशें थी, आपसे पूछ सकते हैं कभी कभी कि आ, आ, जो कौन आ, जो कैबिनेट मिशन आया हुआ था 1946 में, उसकी सिफारिशें या रिकमेंडेशंस क्या हैं। तो ये दो सिफारिशें और रिकमेंडेशंस हैं। अब अगली बात आती है कि जो सिफारिशें की गई तो इसमें सबसे पहले हम अंतरिम सरकार के बारे में बात करते हैं। Constitution ऑफ अंतरिम गवर्नमेंट, किसके बारे में बात करते हैं? अंतरिम सरकार के बारे में हम यहां पर बात करेंगे।
तो अंतरिम सरकार जो फॉर्म की गई है उसकी डेट आप याद रखेंगे 2 सितंबर 1946 को अंतरिम सरकार का यहां पर गठन कर दिया गया, बना दी गई कि अंतरिम सरकार बनाई जाएगी। अब अंतरिम सरकार अगर आप देखेंगे तो टोटल मेंबर अंतरिम सरकार में कितने रखे गए या कैसे अंतरिम सरकार को बनाया गया, इस पर भी एक बार चर्चा कर लेते हैं कैसे बनाया गया। तो इसको अगर आप देखें अंतरिम सरकार को, है ना, आप तो इंतरिम गवर्नमेंट में टोटल मेंबर कितने रखे गए, तो टोटल मेंबर रखे गए चौदह। टोटल मेंबर रखे गए कितने, चौदह, जिनमें से नौ कहां से आएंगे, कांग्रेस से आएंगे और पांच मुस्लिम लीग से आएंगे। अगर इसका सही विभाजन देखोगे आप तो क्या था, अगर ये चौदह का सही विभाजन आप देखोगे तो पहले क्या हुआ करता था, पांच कांग्रेस से, पांच मुस्लिम लीग से और ये चार अदर्स के हुआ करते थे। तो ये चार जो अदर्स थे उनने जंप किसमें मान लिया, कांग्रेस में विलय कर लिया, बोले हम तो कांग्रेस के हो गए, तो कितने हो गए, नौ और पांच का कॉम्बिनेशन आपको यहां पर देखने को मिल जाता है कि नौ और पांच आप यहां पर देख पाते हैं। तो टोटल मेंबर कितने आ गए, चौदह आ गए अंतरिम सरकार में, नौ कांग्रेस से होंगे और पांच मुस्लिम लीग से होंगे। अब अंतरिम सरकार का चेयरमैन कौन होगा, अंतरिम सरकार का चेयरमैन कौन होगा और डेप्यूटी चेयरमैन कौन होगा? तो चेयरमैन तो कौन होगा, यहां पर जो वायसराय होंगे, है ना, जो यहाँ के जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया होंगे वही क्या होंगे आपके, है ना, तो वो वही क्या हो जाएंगे आपके चेयरमैन हो जाएंगे। और डिप्टी चेयरमैन कौन हो जाएंगे, तो ये हो जाएंगे आपके नेहरू जी, जे एल नेहरू जी जो है वो क्या हो जाएंगे यहाँ के डिप्टी चेयरमैन यहाँ पर बनाए गए। और उस टाइम पर वायसराय लॉर्ड वेवेल, है ना, तो वो आप देखेंगे वो क्या थे वहां पर, ये चेयरमैन यहाँ पर बन जाएंगे, वही चेयरमैन यहाँ पर हुआ करते थे। और जवाहरलाल नेहरू क्या हो जाएंगे यहाँ पर डिप्टी चेयरमैन हो जाएंगे। क्लियर है बात यहां तक की? चलिए अब एक एक करके देख लेते हैं कांग्रेस से कितने लोग आए हैं और मुस्लिम लीग से कितने लोग आए हैं और इनके पास कौन कौन सा डिपार्टमेंट रहा है। सबसे पहला नाम आता है आपके सामने जवाहरलाल नेहरू का, है ना, किसका नाम आता है, जवाहरलाल नेहरू का। नेहरू जी के पास एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर, मतलब ये विदेश मंत्रालय वाला मामला इनके पास था, विदेश मंत्रालय वाला मामला इनके पास था जो बाहरी मामले हैं। कॉमनवेल्थ रिलेशन वाला मामला भी इनके पास था और ये वाइस प्रेसिडेंट तो हुआ ही करते थे, जो डिप्टी चेयरमैन हम कह रहे हैं वाइस प्रेसिडेंट तो हुआ ही करते थे। जो संविधान सभा बनाई गई या जो बनाई गई थी ये इंटरिम गवर्नमेंट, तो इनको उपाध्यक्ष का पद भी दिया गया था।
सरदार वल्लभ भाई पटेल, अगर सेकेंड नंबर आप देखते हैं तो सरदार वल्लभ भाई पटेल, इनको गृह मंत्रालय दिया गया, home ministry. Information and broadcasting, सूचना और प्रसारण भी दिया गया और स्टेट अफेयर्स भी दिए गए। स्टेट अफेयर्स इसलिए दिए गए क्योंकि स्टेट का एकीकरण करने का काम ये कर रहे थे और इंटरनेशनल लेवल पर काम नेहरू जी कर रहे थे, इस कारण से इंटरनेशनल मामले इनको दे दिए गए, इंटरनल मामले इनको दे दिए गए कि स्टेट को कैसे मिलाना है। साथ ही साथ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग के देश के अंदर कैसे हमें उसको मेंटेन करना है वो भी इनको दे दिया गया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, इनको दिया गया फूड एंड एग्रीकल्चर, खाद्य और कृषि। डॉक्टर जॉन मथाई, ये इंडस्ट्रीज एंड सप्लाई, उद्योग और उद्योग और आपूर्ति डिपार्टमेंट को दिया गया। जगजीवन राम, इनको एक विभाग दिया गया, इसको कहते हैं लेबर, श्रम मंत्रालय इनके पास आ जाता है। जगजीवन राम का अपने आप में रिकॉर्ड है सबसे लंबे समय तक कैबिनेट मिनिस्टर रहने का। सरदार बलदेव सिंह, ये डिफेंस मिनिस्टर वहां पर हुआ करते थे, रक्षा मंत्री थे। सी एच भाभा, इनको दिया गया काम, खान और ऊर्जा, वर्क माइन एंड पावर वाला डिपार्टमेंट को मिला। आसफ अली, इनके पास रेलवे एंड ट्रांसपोर्ट, रेलवे और परिवहन वाला मामला था। और सी राजगोपालाचारी, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, इनको एजुकेशन एंड आर्ट, क्या दिया गया? एजुकेशन एंड आर्ट दिया गया। राजगोपालाचारी वो व्यक्ति हैं जो हिंदी को कहां ले गए हैं? हिंदी को, हिंदी का जो डेवलपमेंट या हिंदी का जो साउथ इंडिया में प्रवेश करवाया है वो इनके द्वारा ही करवाया गया। कभी पूछे आपसे तो आपको बताना है कि साउथ इंडिया में हिंदी के विकास के लिए या डेवलपमेंट फॉर द हिंदी ऐसा कौन सा व्यक्ति है जो रिस्पॉन्सिबल है, तो वो है राजगोपालाचारी। ये उसको दक्षिण भारत में ले गए थे। मुस्लिम लीग से कौन कौन आए हैं, तो ये पांच लोग आए हैं। मुस्लिम लीग जो पार्टी थी वहां से आए हैं लियाकत अली खान, जिनके पास फाइनेंस का डिपार्टमेंट था। मुस्लिम लीग पहले शामिल नहीं हुई थी, बाद में जब शामिल हुई तो उसने क्या बोला कि हमें डिपार्टमेंट हमारे मन के चाहिए। तो आप यहां पर देखेंगे कि डिपार्टमेंट उन्होंने सारे तगड़े लिए थे और वो उसके साथ पांच पदों के साथ शामिल हुए थे। बाद में उन्होंने काम करने में परेशानी पैदा करी। तो आपने सुना होगा कि नेहरू जी ने कहा था कि हमने सर कटाने, सर दर्द से छुटकारा पाने के लिए सर कटाना बेहतर समझा। ये पाकिस्तान विभाजन के रिस्पेक्ट में बात की गई थी कि इतना परेशान कर दिया कि कांग्रेस वाले भी तैयार हो गए कि विभाजन अब कर दो तुम, तो बस हमें शांति से ये वाला देश भी चलाने दो। तो ये लियाकत अली खान साहब को फाइनेंस डिपार्टमेंट, अब पैसा इनसे ही पूछ के निकलेगा, प्राइम मिनिस्टर कोई भी बने रहो तो ये परेशानी करना इन्हें खड़ी कर दी। अब्दुल रब निस्तर, इनको डाक और वायु वाला मामला दिया गया था। आई आई चुंदरीगर, इनको कॉमर्स मतलब कि वाणिज्य व्यापार वाला जो मामला है वो गया था। गजनफर अली खान, इनके पास स्वास्थ्य विभाग हुआ करता था। और जोगेंद्रनाथ मंडल, इनके पास विधि कानून मंत्रालय ने लिया था। बी आर अंबेडकर को नहीं मिला था, इनके कारण इनको मिला था। और ये लियाकत अली जो है वो आगे जाकर पाकिस्तान के पहले प्राइम मिनिस्टर भी बनते हैं, वहां पर पहले प्राइम मिनिस्टर भी इनको बनाया जाता है। फिर बाद में कुछ लफड़ा होता है तो ये लोग चले जाते हैं, छोड़कर जाते हैं। फिर वो बंटवारा हो जाता है, हमने देखा था कि उन्नीस सौ सैंतालीस में बंटवारा हो जाएगा तो ये लोग पाकिस्तान चले जाएंगे और फिर इसमें इन पांच पर कोई और आ जाएंगे।
तो एक मंत्रिमंडल बन जाएगा कौन सा, तो आपको क्या लिख लेना है यहां पर, स्वतंत्र भारत का मंत्रिमंडल। ये तो कैबिनेट, ये तो अंतरिम सरकार हो गई। आप क्या लिखेंगे, स्वतंत्र भारत का प्रथम मंत्रिमंडल। स्वतंत्र भारत का प्रथम मंत्रिमंडल आप आपकी जो नोटबुक बना रहे होंगे उसमें लिखेंगे जरूर, और ये कंपेयर करके देखेंगे कि उसमें भी 14 लोग आपको मिलेंगे और यहां पर भी 14 आपको देखने को मिले थे। तो ये बदलाव कौन-कौन से हुए हैं, कौन-कौन से नए लोग यहां पर आ जाते हैं ये पांच जाने की जगह पर। लिखेंगे भी और कमेंट कर कर भी आप बताएंगे, अगर वीडियो देख रहे हैं तो कमेंट कर कर भी बताएंगे क्या-क्या बदलाव वहां पर हुए थे। अब सेकेंड पार्ट पर बात करते हैं कंपोजिशन या constitution ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। संविधान सभा का गठन कैसे होगा और उसका कंपोजिशन क्या होगा। तो कॉन्सेप्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली किसने दिया था, तो कॉन्सेप्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली दिया था इनके द्वारा। जो विचार है संविधान सभा का विचार जो है वो एम एन रॉय जो है इन्हें 1934 में विचार दे दिया था। अब जब इस कैबिनेट मिशन के द्वारा, है ना, ये किसके अकॉर्डिंग हम कंपोजिशन कर रहे हैं, कैबिनेट मिशन के द्वारा कर रहे हैं। और ये कैबिनेट मिशन कब आया है जिसकी हम बातें कर रहे हैं, 1946 में आया है। तो कैबिनेट मिशन के द्वारा जो हम संविधान सभा के गठन की बात करते हैं तो यहां पर क्या बोला गया कि हर 10 लाख पॉपुलेशन पर एक रिप्रेजेंटेटिव हम बनाएंगे। ऐसा करते करते टोटल नंबर ऑफ सीट्स कितनी डिसाइड की गई हैं, तो वो डिसाइड की गई है 389। मतलब आप अंदाजा लगा सकते हैं इंक्लूडिंग, अब ये किसके लिए की गई है, इंक्लूडिंग भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश। ये तीनों भारत हुआ करते थे ना उस टाइम पर, तो तीनों के लिए ये, ये संविधान सभा बनाई गई है। तो उस टाइम की पॉपुलेशन आप देख लो लगभग 40 करोड़, 38.9 मतलब 39 करोड़, लगभग 40 करोड़ पॉपुलेशन उस टाइम पर भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश की मिलाकर हुआ करती थी। आज भारत अकेला ही, समझ गए होंगे आप, नंबर वन पर है, अकेला ही नंबर वन पर है, चाइना को कंपीट कर दिया। तो आप देखोगे अभी ये कॉन्सेप्ट, ये पॉपुलेशन एकदम से बड़ी है, ये कहीं आगे वीडियो में या अगले वीडियो में पॉपुलेशन ब्लास्ट का कॉन्सेप्ट मैं आपको समझा दूंगा कैसे बढ़ गई है। तो ये टोटल स्ट्रेंथ डिसाइड हो गई कि 389 होगी। अब ये 389 इंडिया में कहां कहां से होगी, एक तो है ब्रिटिश स्टेट और एक है प्रिंसली स्टेट। तो ब्रिटिश स्टेट से जो आपको पॉपुलेशन मिलती है वो मिलती है 296 की, और बाकी के जो आप देखेंगे 93 तो जोड़ देंगे ना, छह तीन नौ, नौ नौ अठारह हो गई। अब यहां पर अगर आप ये 296 को भी अगर मैं तोड़ना चाहूं तो इसको मैं दो पार्ट में तोड़ सकता हूं, 294, 292 एंड 4, है ना, 292 एंड 4। तो अगर इनको कहें ये 292 क्या है, तो ये है प्रोविंस से या स्टेट से, ब्रिटिश स्टेट, और टोटल नंबर ऑफ स्टेट कितने थे, 11 स्टेट उस टाइम पर हुआ करते थे। और ये चार कहां से आई है, तो ये चार आई है कमिश्नरी से। कहां से, कमिश्नरी से। कितनी कमिश्नरी हो गई, चार। कौन कौन सी हो गई, नाम लिखेंगे, दिल्ली, अजमेर, कुर्ग और बलूचिस्तान। कौन कौन सी, दिल्ली, अजमेर, कुर्ग और बलूचिस्तान। इन चार कमिश्नरी से चार आ गए, रिप्रेजेंटेटिव डायरेक्टली आ गए, और 292 आ गए। और ये प्रिंसली स्टेट हो गए। प्रिंसली स्टेट कौन से हो गए, ये ये 93 वाली जो हम बात कर रहे हैं ये प्रिंसली स्टेट हो गए। अब आपके मन में एक बात आएगी कि सर जो इलेक्शन की हम बात कर रहे हैं कि हम लोकतंत्र बनाएंगे तो संविधान सभा में चुनाव कहां पर हुआ था, तो राजाओं ने, ये तो क्या है, ये तो राजा रजवाड़े हैं, प्रिंसली स्टेट मतलब ये क्या है, राजा रजवाड़े हैं। तो इनने चुनाव वाली बात को खारिज कर दिया। चुनाव कहां पर हुआ था, जो इलेक्शन हुआ था, इलेक्शन फॉर इलेक्शन जो हुआ था वो कहां पर हुआ था, तो इलेक्शन आपको सिर्फ यहां पर देखने को मिलेगा। और ये कैसा इलेक्शन होगा, ये इनडायरेक्ट इलेक्शन आप यहां पर देख पाएंगे। कैसा इलेक्शन देख पाएंगे आप यहां पर, ये इनडायरेक्ट इलेक्शन देख पाएंगे। क्लियर है बात यहां तक कि देखो अब ये आफ्टर पार्टीशन क्या हुआ, देखो तो आफ्टर पार्टीशन आप देखेंगे कि जब विभाजन हो जाएगा, अब यहां की अगर हम बात कर रहे हैं ना, आप देखना यहां की मैं बात कर रहा हूं जब, तो यहां पर इंडिया कैसा है, कंप्लीट है, जिसमें पाकिस्तान शामिल है। क्या शामिल है, जिसमें पाकिस्तान शामिल है। अब पार्टीशन का मतलब क्या है कि इंडिया अलग हो गया और पाकिस्तान अलग हो गया। पार्टीशन का मतलब यही है कि इंडिया अलग हो गया और पाकिस्तान अलग हो गया। तो पार्टीशन के बाद जो सीट्स बचेगी वो कितनी बच रही है वो आपको बतानी है। 299 बच रही है। कैसी कैसी बच रही है वो देख लेते हैं, कैसी कैसी बच रही है वो देख लेते हैं। तो पार्टीशन के बाद आप देखेंगे कि 70 सीट्स तो आ जाएगी प्रिंसली स्टेट से और 229 सीट्स आ जाएगी कहां से, समझ में आ रही बात। तो ये जो यहां पर हम बात कर रहे थे, अगर आप देखें यहां पर हम ब्रिटिश इंडिया में बात कर रहे थे, जब ब्रिटिश इंडिया के अंदर आप देखेंगे कि जब अपन बात कर रहे थे तो यहां पर अपन ने देखा था कि 292 का एक कॉन्सेप्ट था और 4 का एक कॉन्सेप्ट था, ये देख रहे थे। ये 292 कहां से आ रही थी, ये 11 स्टेट से आ रही थी जो अंग्रेजों ने भारत में बना के रखी थी। और ये चार कहां से आ रही थी, ये चार अलग अलग कमिश्नरी से आ रही थी। तो आप देखेंगे यहां पर कि ये ब्रिटिश इंडिया में भी सीटें घट गई हैं। पार्टीशन के बाद आप सीट सीधे सीधे देख पा रहे हैं, ये आपको फिगर देखने को मिल रहा है, ये घट गई है। लगभग कितनी सीटें घट गई हैं, 90 सीटें घट गई हैं। तो ये 90 आपको यहां से बाहर निकालनी पड़ेंगी। तो दो सौ उनतीस आ जाएंगी ब्रिटिश इंडिया से और 70 आ जाएंगी प्रिंसली स्टेट से, है ना। 70 क्या आ जाएंगे आपको प्रिंसली स्टेट से मिल जाएंगी। ये क्या हो गई, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऐसे बन जाती है। क्लियर है बात की, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली यहां पर बन गई।
अब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बन गई तो इसने काम करना स्टार्ट किया, तो किस तरीके से ये काम करना स्टार्ट करेंगे ना, कैसे ये काम करेगी, किस तरीके से इनका काम स्टार्ट हो जाएगा, उस पर हमें बात करनी है। तो सबसे पहली बात करेंगे फर्स्ट मीटिंग की। फर्स्ट मीटिंग हुई नाइन्थ ऑफ दिसंबर 1946 को। अब ये पहली मीटिंग के अंदर होता क्या है, तो पहली मीटिंग के अंदर आप देखेंगे कि यहां पर क्या होता है कि सभी member of parliament, member of constituent assembly जितने भी थे, कितने थे 389, इनको यहां पर बुलाया गया और इनमें से एक को हेड हमको बनाना था, एक को हेड बनाना था कि ताकि वो 389 को संभाल सके। हेड कैसे बनाए, तो हमने आइडिया लगाया कि सीनियरिटी के बेस पर एक हेड बना देते हैं। तो सीनियरिटी के बेस पर एक हेड हमने बनाया, तो यहां पर टेम्परेरी चेयरमैन हमने चुने। कैसे? टेम्परेरी चेयरमैन चुने, और कौन आए वो टेम्परेरी चेयरमैन, तो वो टेम्परेरी चेयरमैन कौन आएंगे, नाम बताएंगे जल्दी से, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। कौन आएंगे? डॉक्टर सच्चिदानंद। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो है वो क्या होंगे, यहां के टेम्परेरी चेयरमैन आ जाएंगे। अब ये तो नाइन्थ ऑफ दिसंबर का काम हो गया। अब नाइन्थ ऑफ दिसंबर के बाद जो है वो अगली मीटिंग हुई, सेकंड मीटिंग की अगर आप बात करेंगे तो सेकंड मीटिंग हो जाएगी इलेवेंथ दिसंबर 1946। इलेवेंथ दिसंबर 1946 को सेकंड मीटिंग हो जाएगी, तो इसमें और क्या निकालेंगे, तो इलेवेंथ दिसंबर 1946 को सेकंड मीटिंग हो जाएगी, तो इसमें आप एक चीज पता करेंगे, यहां पर आपको परमानेंट चेयरमैन मिल जाएंगे और वो कौन हो जाएंगे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ऐसा कहते हैं कि इनको पूरा संविधान याद था, जो भी ड्राफ्ट इनके पास आते थे वो इनको याद कर लिया करते थे, है ना। तो इनको सबसे पहले चेयरमैन बना दिया गया और एच सी मुखर्जी इसके डिप्टी चेयरमैन भी बनते हैं। तो ये हमारे क्या हो गए, संविधान सभा के परमानेंट चेयरमैन, स्थायी अध्यक्ष हो जाते हैं। फिर अगली डेट आती है जिस डेट को हम कहते हैं थर्टींथ ऑफ दिसंबर 1946। यहां पर नेहरू जी क्या करेंगे, एक उद्देश्य का प्रस्ताव लाएंगे, है ना। उद्देश्य का प्रस्ताव आगे हम देखेंगे भी, उद्देश्य का प्रस्ताव यहां पर आएगा, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन यहां पर आपको देखने को मिलेगा। इस संविधान सभा में टोटल कितनी महिलाएं आपको देखने को मिली, टोटल वुमेन्स जो है कुल 15 महिलाएं आप देख पाएंगे, कुल 15 महिला सदस्य यहां पर थी। कितनी थी आपसे पूछेंगे कभी, तो कितनी थी, 15 महिला सदस्य आपको इस संविधान सभा में आपको देखने को मिली। संविधान सभा का जो काम है वो 9 दिसंबर से आप काउंट करके चलते हैं। 9 दिसंबर से काम करते करते कब तक संविधान सभा ने काम किया, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक। कब तक काम किया, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक। और इस पूरे संविधान को बनाने में लगभग चौसठ लाख का खर्चा हो जाएगा 9 दिसंबर से लेकर 26 नवंबर के बीच में।
चौसठ लाख के आसपास का यहाँ पर खर्चा, इंक्लूडिंग चाय, सिगरेट और जो भी सब चल रहा था सब कुछ को मिलाकर कि भाई वहां पर काम कर रहा है, रात में लालटेन जल रही, समोसा, कचौड़ी, सब कुछ, पेपर, पेन, ये सब कुछ मिलाकर चौसठ लाख का खर्चा हो जाएगा। आप यहां से अगर टाइम देखते हैं कि अगर भाई पहली मीटिंग है और आखिरी बार आप देखेंगे कि 26 नवंबर 1949 तक ये यहां तक हमारा काम हुआ संविधान का। तो संविधान बनाने में कुल कितना समय लगा, तो आप कहेंगे दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन। कुल कितना टाइम खर्च हुआ संविधान बनाने में, तो संविधान बनाने में कुल टाइम है ना, टोटल टाइम कितना लगा, तो टोटल टाइम यहां पर लगा है दो साल ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन, मतलब बारह दिन कम थे, तीन साल के आसपास का समय लगा है। ये दुनिया में आप देखें, दुनिया में तो नहीं कहें, भारत के संविधान में इतना समय लगा। कई सारे देशों ने तो चार चार साल भी लगा दिया। पड़ोसी को ही देख लेना, आप उसका डेटा निकालोगे तो हमसे बोले यार छोटा सा देश, ये तो ऐसा ऐसा कर रहे थे और बना इतना समय, तो वो अलग बात है, हमको लगभग तीन साल का समय यहां पर लग जाता है। ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की बात थी। अब जिस ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन की बात हम कर रहे थे, जिसे उद्देश्य का प्रस्ताव कहते हैं, क्या कहते हैं, उद्देश्य का प्रस्ताव। तो ये उद्देश्य का प्रस्ताव जो है वो प्रेजेंटेड ऑन कब दिया गया, तो तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को कहां दिया गया, संविधान सभा में रखा गया। और किसके द्वारा रखा जा रहा था, तो नेहरू जी के द्वारा रखा जा रहा था। और कब स्वीकार इसको कर लिया गया, कब ये पास हो गया, पारित कब हो गया, स्वीकार हो गया, तो 22 जनवरी 1947 को ये स्वीकार हो जाता है। अब आपसे सवाल बनेगा कि इस उद्देश्य का प्रस्ताव वर्तमान संविधान में कहां पर है, या उद्देश्य के प्रस्ताव को किस स्वरूप में वर्तमान संविधान में स्वीकार किया गया है। तो ये ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है उसे प्रस्तावना के रूप में स्वीकार किया गया है, कुछ बदलाव के साथ। ये सवाल अक्सर बनता रहता है, तो कुछ बदलाव के साथ इसे प्रस्तावना के रूप में स्वीकार कर लिया गया है। अभी हम ये भी देखें कौन सा संविधान का पार्ट पहला है, कौन सा आखिरी है, मतलब संविधान में जोड़े गए भाग जो हैं वो कौन पहले हैं और कौन आखिरी है, उन पर भी हमें बात करनी है। तो ये ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन आपने देख लिया। अब आप देखेंगे यहां पर कि संविधान जो हमने बनाया, तो बनाते बनाते हमें कितना समय लगेगा, कैसे कैसे हम उसको पढ़ेंगे, रीडिंग्स ऑफ Constitution कितनी होगी। अब संविधान जब हम बना रहे थे तो कैसे बनाए, तो संविधान के एक हमने लीगल एडवाइजर भी अपॉइंट करे थे जिनका नाम था बी एन राव, बेनेगल नरसिम्हा राव। ये क्या थे, हमारे विधि सलाहकार थे संविधान सभा के। किसके? संविधान सभा के।
तो एक कंक्लूजन निकला कि हमें कुछ कमेटियां बनानी पड़ेंगी, और वो कमेटियां कैसी हों कि हर एक सात सात आठ आठ लोगों का, चूंकि आप तीन सौ नवासी लोगों से काम इकट्ठे नहीं करवा सकते, उनको छोटे छोटे ग्रुप में बांटना होगा। बोले तुम ये कर लाना, तुम ये कर लाना, सबको अपने, और सब लोग बड़ी रिसर्च करके आएंगे। तो ऐसी कमेटियां कुछ बनाई गई वहां पर। तो ये कुछ कमेटियों की बात की गई है, कुछ के चेयरमैन मैंने लिख दिए हैं तो उनके आधार पर ये बताई गई हैं। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को आप देखेंगे कि committees on rule and procedure, नियम और संचालन समिति और आ, नियम समिति और संचालन समिति का अध्यक्ष इनको बनाया गया था। आप देखेंगे जवाहरलाल नेहरू यूनियन पावर और यूनियन कॉन्स्टिट्यूएंट कमेटी के अध्यक्ष बने थे, संघ सरकार और संघ संविधान समिति के अध्यक्ष इनको बनाए गए थे। सरदार पटेल जो हैं वो प्रोविंशियल कॉन्स्टिट्यूशन कमेटी मतलब प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष, कैसे प्रांत को हम ला रहे हैं। कमेटी ऑन फंडामेंटल राइट मतलब जो मूल अधिकार की जो समिति बनी थी मुख्य, उसके चेयरमैन थे, और उसके अंडर में दो और सब कमेटियां बनी थी। परामर्श समिति आप देखेंगे, तदर्थ समिति, और committee on minority and tribal and tribal जो और जो दूसरे और ट्राइबल एरिया है उनके लिए भी बनाई गई थी, तो उसमें भी ये थे। हालांकि उसकी सब कमेटियां बना दी गई थी और कई सारी कमेटियां बनाई गई थी कि संविधान में आप देखें नियम संचालन, ये सारी बहुत सारी कमेटियां वहां पर आपको देखने को मिलती हैं कि बनाई गई। और एक इंपॉर्टेंट कमेटी जिस जो थी, जिसका आप नाम याद रखेंगे, डॉक्टर बी आर अंबेडकर के द्वारा, अंबेडकर की अध्यक्षता में बनाई गई, जिसका नाम था ड्राफ्टिंग कमेटी। ड्राफ्टिंग कमेटी यानी कि प्रारूप समिति। इसी समिति ने तय किया था कि संविधान का प्रारूप कैसा होगा, क्या चीज पहले लिखी जाएगी, क्या चीज बाद में लिखी जाएगी और किस तरीके से लिखा जाएगा, ये पूरा इस कमेटी ने बनाया है। इनने बताया है और लिखने वाला संविधान हाथ से लिखा गया है, तो जो है वो प्रेम बिहारी नारायण रायजादा, उनके द्वारा ये संविधान वहां पर लिखा जाता है, हाथ से वो लिखते हैं ना। इटैलिक फॉन्ट आप देखेंगे वो वैसे कुछ पेन वैन से लिखते हैं। ये सारी व्यवस्थाएं आपको वहां पर देखने को मिलेंगी। अब जो संविधान बनकर तैयार हुआ है तो वो कितनी बार पढ़ा गया है टोटल, तो आप देखेंगे कि इसके जो वाचन आते हैं, इसकी जो रीडिंग्स आती हैं, वो आपको मिलेंगे कि टोटल तीन बार इसको पढ़ा गया है। कब कब पढ़ा गया है? तो पहली रीडिंग आप देखेंगे 4 नवंबर 1948 से 9 नवंबर 1948 तक फर्स्ट रीडिंग, सबको फोटोकॉपी बंटवा देना। सेकंड रीडिंग में एक्चुअल रीडिंग होती है, सेकंड रीडिंग 15 नवंबर 1948 से लेकर 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास तक, लगभग एक साल। और थर्ड रीडिंग जो है वो 14 नवंबर उन्नीस सौ उनचास से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, और 26 नवंबर के दिन ही हमने क्या कर लिया, 26 नवंबर के दिन ही हमने संविधान को अपना लिया, लागू कर लिया। इसी कारण से इसको क्या मनाते हैं, संविधान दिवस। क्या मनाते हैं, संविधान दिवस, कॉन्स्टिट्यूशन डे के रूप में, या कुछ लोग इसको लॉ डे भी कहते हैं, संविधान दिवस के रूप में इसको मनाते हैं। जब संविधान की तीन रीडिंग की गई तो आज भी कोई कानून आता है तो उसकी भी तीन रीडिंग होती है, कुछ इसी तरीके से उसकी तीन रीडिंग अलग अलग तरीके से यहां पर की जाती है।
ठीक, संविधान सभा ने कुछ और चीजें भी अपनाई, जैसे आप देखें 22 जुलाई उन्नीस को राष्ट्रीय ध्वज नेशनल फ्लैग को यहां पर अपनाया। इस नेशनल फ्लैग को क्या किया गया, तिरंगा के रूप में अपनाया गया। इसमें आप तीन रंग अलग अलग देख पाते हैं, तीन रंग अलग अलग देख पाते हैं और एक चक्र देख पाते हैं। ऊपर जो केसरिया रंग है वो प्रगति का सूचक, सफेद रंग है जो शांति का सूचक, और हरा रंग जो है वो प्रकृति का सूचक, और ये प्रगतिशील रहने का सूचक बताया गया है। झंडे का रेशियो क्या है, तो थ्री बाई टू के रेशियो में आपको झंडा हमेशा मिलेगा और मुख्य डिजाइनर है पिंगलिया जी। आपसे कभी पूछेंगे झंडे का डिजाइन किसने तैयार किया, तो पिंगलिया जी के द्वारा यह डिजाइन तैयार किया गया है। राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत है ना, राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत जो है इनको अपना लिया गया 24 जनवरी 1950 को। राष्ट्रगान जो है जिसको आप जन गण मन कहते हैं, जन गण मन कहते हैं, इसको अगर आप देखेंगे तो राष्ट्र के रिस्पेक्ट में पूरा जन गण मन बनाया गया है। चाहे तो आप जन गण मन यहां पर राष्ट्र के रिस्पेक्ट में बनाया गया, और किसने बनाया है तो किसने लिखा है, तो ये लिखा है रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा, उनने ये लिखा हुआ था। हालांकि ये राष्ट्रगान जो है वो जॉर्ज पंच पंचम जब भारत आए थे शायद, तो उनके सम्मान में ये गाया गया था। आप देखेंगे इसमें शब्द आते हैं जन गण मन अधिनायक जया है, ये तो प्रस्तावना टाइप की हो गई। जन गण मन अधिनायक जया है, चलो मैं बता ही देता हूं आपको कुछ चीजें, जैसे आप देखें यहां पर क्या आ जाएगा, जन गण मन अधिनायक जया है, भारत भाग्य विधाता, है ना, जन गण मन अधिनायक जया है, भारत भाग्य विधाता। अब इसमें कुछ शब्द आप देखते होंगे, पंजाब सिंध, पंजाब सिंध, गुजरात और मराठा, ये क्षेत्र के बारे में बता दिया। पंजाब सिंध गुजरात मराठा, है ना। और फिर आप देखते होंगे उत्कल और बंगा, है ना, तो ये सब आप देखते होंगे। तो ये सारा जो भार, ये जो जनगण मन लिखा गया है उसको जब आप पूरा डिकोड करेंगे तो आप देखेंगे कि इसमें भारत के एक एक चीज, जैसे द्राविड़ एक शब्द आएगा, उसमें एक द्राविड़ शब्द आएगा, तो द्राविड़ शब्द को आप देखेंगे, एक उत्कल शब्द आएगा, तो उत्कल क्या है आप ज्योग्राफी में पढ़ेंगे, एक तट है। बंगा किसके लिए लिखा जाएगा, बंगा किसके लिए लिखा जाएगा, तो बंगा आप देखेंगे बंगाल के लिए कहा जा रहा है। फिर कुछ नदियों का जिक्र होगा, है ना, कुछ नदियों का जिक्र होगा। तो ये पूरे भारत को लेकर जगह जगह से कुछ चीजें उठाकर इसको तैयार किया गया है। इसके ऊपर फिर अपन सेपरेट में भी एक बार बात कर लेंगे कि क्या यहां पर चर्चाएं हुई थी, सेपरेट में भी हम यहां पर देख लेंगे। मई उन्नीस सौ राष्ट्रगीत की अगर बात करें तो राष्ट्रगीत किसने लिखा है, बंकिम चंद चट्टोपाध्याय ने। किसने लिखा है, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने।
कुछ जगह चटर्जी भी लिखा आता है वो भी सही है, चट्टोपाध्याय लिखा आता है वो भी सही है, है ना। आ, तो ये बंदे, ये जो राष्ट्रगीत है और राष्ट्रगान है ये कब अपना लिए गए? 24 जनवरी 1950 को। मई उन्नीस सौ उनचास को भारत ने कॉमनवेल्थ की भी मेंबरशिप ले ली। कॉमनवेल्थ यानी कि जहां जहां पर अंग्रेजों ने रूलिंग करी थी उनका एक दे उनका एक ग्रुप बना था, इसको कॉमनवेल्थ कहते हैं, तो भारत वहां की भी मेंबरशिप ले लेता है। तो ये कमेटियां हमने देख ली और क्या कर लिया कि भारत ने जगह जगह की, भारत ने क्या कर लिया कि बहुत सारी चीजें भी और यहां पर अडॉप्ट कर लेता है। अब जो ये ड्राफ्टिंग कमेटी बनी थी जिसको ड्राफ्ट तैयार करना था वो क्या थी, तो वो ड्राफ्टिंग कमेटी कब बनती है, तो आप देखेंगे 29 अगस्त 1947 को बनती है और टोटल सेवन मेंबर इसमें रखे जाते हैं, सात मेंबर रखे जाते हैं। कौन कौन थे वो सात मेंबर? ड्राफ्टिंग कमेटी क्या है, इसको प्रारूप समिति कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रारूप समिति कहते हैं। और ये समिति क्या करेगी, संविधान को लिखवाने का, कैसे उसको तैयार करना है वैसे उसका काम किया जाएगा। ये डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता में बनाई गई, तो अंबेडकर साहब चेयरमैन थे। इसके अलावा एन गोपाल स्वामी अयंगर, उसके बाद Alladi Krishna Swami Iyer, doctor K M Munshi, Syed Mohammad Saadulla, ये चार मेम, पांच मेंबर हो गए यहां पर। अगले दो मेंबर हैं एन माधवा राय, है ना, ये किसकी जगह आए थे, तो इनने बी एल मित्तर को रिप्लेस किया था जिनने स्वास्थ्य कारणों के चलते रिजाइन दे दिया था। और टी टी कृष्णमाचारी ये किसकी जगह आए थे, इनने डीपी खेतान को रिप्लेस किया था जिनकी डेथ हो गई थी 1948 में। तो ये सात लोगों की एक प्रारूप समिति बनती है जो संविधान को लिखवाने का काम करती है। कैसे, तो आप देखेंगे कि संविधान का जो चेहरा आप देखेंगे यहां पर, तो आप पाएंगे कि संविधान को कुछ इस तरीके से यहां पर लिखा गया है, जगह जगह पर चित्र छोड़ी गई है, जगह जगह पर चित्र छोड़े गए, जगह छोड़ी गई है ताकि वहां पर पेंटिंग हो सके, और लिखा हाथ से गया है और लिखने वाले शख्स का नाम है प्रेम बिहारी नारायण रायजादा। और ये संविधान जो आपका बनकर तैयार हुआ इस प्रारूप समिति के बाद जो indian constitution बनता है, ये indian constitution जो बनता है, अगर इसकी मैं बात करूं तो ये कब आप बनता है, तो ये 26 नवंबर 1949 को ये बनकर तैयार होता है। तो इसी दिन हम इसके कुछ प्रोविजन अपना लेते हैं, लेकिन हम इसको इन्फोर्समेंट में कब ला रहे हैं, तो 26 नवंबर की जगह हमने क्या किया कि 26 जनवरी 1950 को हम लागू करेंगे। क्यों करेंगे, क्योंकि अगर आपको याद हो तो हमने पहले कभी 26 जनवरी को इंडिपेंडेंस डे बना लिया था, हमारा स्वतंत्रता दिवस मना लिया था, और 26 जनवरी पास में ही था, दिसंबर का महीना था, जनवरी आ जाएगा, तो हमने बोला कि 26 जनवरी को हम लागू कर देंगे। 15 अगस्त को हमें फ्रीडम मिल गई है, वो तो हो ही गया है। 26 नवंबर को लागू हो गया, 26 नवंबर को संविधान बन गया तो ये Constitution डे हो जाएगा, और इसको लगा हम जनवरी से देते हैं तो ये हमारा रिपब्लिक डे हो जाएगा। तो इस कारण से हमने 26 जनवरी को इसको यहां पर लगा दिया। अगर अब आप देखेंगे यहां पर कि indian constitution कितना बड़ा लिखकर तैयार हुआ है और टोटल टाइम कितना लगा है, तो टोटल टाइम तो हमने देखा हुआ था कि टोटल टाइम की अगर बात करते हैं आप तो दो साल ग्यारह माह और 18 दिन का समय आपको यहां पर देखने को मिलता है। कितना बड़ा Constitution बनकर तैयार होता है, साइज ऑफ Constitution की अगर आप बात करते हैं, साइज अगर आप देखते हैं तो आप देखेंगे कि इसमें 395 आर्टिकल्स हैं, एट शेड्यूल्स है और ये 395 आर्टिकल्स जो हैं इनको अलग अलग 22 भागों में बांटा गया है। तो आपसे पूछे कि ओरिजिनल Constitution में कितने आर्टिकल थे, 395, कितने पार्ट थे, 22 शेड्यूल्स कितनी थी, अनुसूचियां कितनी थी, तो आठ अनुसूचियां थी। ये हमारे ओरिजिनल Constitution की बात हो जाती है और ये बनकर तैयार हो जाता है। अब इसके बाद हम अगले वीडियो में क्या बात करेंगे, तो अगले वीडियो में देखेंगे कि हमने क्या क्या चीज कहां कहां से ली है, सोर्स ऑफ Constitution पर बात करेंगे। Magnet Brains अपनी हाई क्वालिटी एजुकेशन साथ ही साथ फ्री एजुकेशन के लिए भी जाना जाता है। ये हमारे टॉप कोर्सेज हैं जो सभी कुछ आपको बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड करे जाते हैं। सभी के वीडियोस आप देख सकते हैं हमारे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर, वेबसाइट पर, एप्लीकेशन पर 100% फ्री। आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर और टेलीग्राम के माध्यम से। ये वीडियो आप देख रहे हैं Magnet Brains के competitive channel Magnet Brains Competition पर, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। कमेंट सेक्शन में जाएं, कमेंट भी करके बताएं कि आपको वीडियोस कैसे लग रहे हैं। धन्यवाद।